नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आपने पहले लूटेरे देखे होंगे जो सड़कों पर या माल लीजे जहां भी जंगलेरिया या आउटेरिये में आपको अस्त्र यास्त्र दिखागे लूटते थे, लेकिन वो प्रजाती खतम हो चुकी है, अब प्रजाती जो आ गई है वो है कि आज कल सरकारी करमचारी लूटने लगे और सबसे ज़्यादा रिस्वत कहा चल लई है रेवेंड्यू राजस तुने आलाएं में तैसी लिस्तर पर और उससे भी ज़्यादा अगर कही रिस्वत चल लई है तो वो चल लई है रजिस्ट्री ओपिस में अगर आपको यकीन न करवाले सरकार तो पता चल जाएगा कि रिस्ट्री ओपिस में किस तरीके से आम जनता को लूटा जा रहा है अब आपका प्रस्ण होगा अगर आप नहीं लूटे होंगे तो ऐसे कैसे लूट लेंगे मैं आपको बताता हूं किन पॉइंट्स पे जो है वो लूट दे वो 20,000 रुपए जो है वो लूट लेंगे आपसे यानि कि रिस्वत ले लेंगे अब किन पॉइंट्स पर आपको रिस्वत थकते ही लो मैं आपको बता रहा हूं एक चीज मैं आपसे और कहूंगा कि सात्यों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमें सोसल मेडिया पे जरूर फॉल अब लिए हमारे आसपास जैसे माल लिए टावा है किसनी है मैनपुरी है तो यहां पे जो है कुछ रिजिस्ट्री ऑफिस में जम कर लटाई का काम हो रहा है वो कैसे रहा है देखिए क्या ऐसा थी हो कि भले ही भारत में माल लिए डिजिटल इंडिया कह रहे हो लोगा लेक रिजिस्ट्री नहीं करेंगे ठीक है और वह असासना आदेश दिखाएगे कि नगत लेंडिया तो रिजिस्ट्री नहीं होगी लेकिन हाँ अगर आप 20,000 रुपए उसका 2% दे देते रिजिस्ट्री ऑफिस वालों को तो वही लीगल हो जाता है पहला नगत लेंडियर के त सीदा सीदा आपको सिंपल सा आपको बता दूँ इसमें एडवोकेट वी जो है वो आपको रिस्वत देलवाने में मदद करते हैं क्योंकि एडवोकेट को भी 50-60% मिलता है उसमें ठीक है कैसे सातियों माल लेजिए सरकार के यहां से कोई एक सासना आदेश आया माल और रिस्वत खोरकरम चारी है वो क्या कहेंगे साधेश को वो कहेंगे कि नहीं सरकार ने यह कहा है कि रोको मत जाने दो यानिकी सेंटेंस एक यह है उसके दो मतलम निकल आएगी ठीक है ना और जब आप पैसे देदोगे तो उसी सेंटेंस का सही अर्थमीनिक निकाल देग तो वही रेजिस्ट्री संपन्न हो जाती है ठीक है पहली चीट दूसरी चीच सातियों यह है कि जाच के नाम पे आपको ठकते हैं माली जी दे कि जो भी आम गेखती होता है वो पचारा डर जाता है माली जी आपने बिल्कुल सही प्लोट खरीदा है ठीक है वो गाएंगे हम ज माली जी जनता है जो रजिस्ट्री कराने आई है वो डर जाते है और डर के लिए वह एक परसेंट जो है वह माली जी वहां पर रिस्वत देती है सबसे पड़ा रिस्वत कहां दिया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में एक नियम है सेक्शन 98 UPRC कि अनुसूचित जाती अनु हो जाता है वरना कलेक्टर से परमीशन लेनी पड़ती है ठीक है अब धडलले से उत्तर पदेश में प्लॉटिंग चल लाई है कई SCST वर्क के वेक्ति जो है वो अपने प्लॉट्स बीच रहें तो अगर आपने रिस्वत नहीं दी तो SCST से आप प्लॉट भी नहीं खरीद स चल लाई है मैं सरकार से आग्रह करूंगा कि जहां भी रिजिस्ट्री ओफिस है रिजिस्ट्री ओफिस में अगर आपको पार दर्सिता करनी है तो जहां भी रिजिस्ट्री कारयाल है वहां पे टोल फ्री नंबर होना चाहिए कि अगर कोई भी रिस्वत लेता है तो इस नं पर कोई जाच नहीं होगी अगर यह रिलीफ दे दिया जाए तो मुझे लगता है कि पता चल जाएगा सरकार को कि रजिस्ट्री ओफिस जो है सारे मुझे लगता है कि 90 पर्सेंट इस भी जजमेंट नहीं करते अगर उनकी संपत्ति की जाच करा ली जाए तो मुझे लगता है कि वो भी सलाकों के पीछे हो जाएंगे और मुझे लगता है कहीं न कई पुलिस अधिकारी, SHO है, CO है, यहां तक मैं कहूंगा, जो head constable भी है, वो भी सलाकों के पीछे हो जाएंगे, आप एक बात सोचिए, कि रजिस्ट्री ओपिस में, जो सब रजिस्टार है, माल लिए उसको 70,000 रुपई मिल ला है, कहीं उसके पास XVV गाड़ी है, Scorpio है, कहीं F ते माल लिए जी सिकायत कर सके, तीक है, उस ब्यक्ति का नाम, पता, बिल्कुल जो है, प्राइवेसी में रहना चाहिए, जैसे माल लिए सात्यू में आपको दारण देता हूँ, माल लिए कोई A अधिकारी है, वो रिस्वत लेता है, तो सरकार को ऐसा नियम बनाने चाहिए एक पोटल बनाना चाहिए, कि उस A के खिलाब सिकायत कर सके, तो सरकार ये पता चला लेगी, कि वही ये A के खिलाब कितनी सिकायत आती है, अगर माल लिए बहुत अधिक सिकायत आती है, उनकी जाच करवाई जाए, और अगर माल लिए जाच में वो तीर या चार सिकायतों म मालीजी अगर दोसी पाया जाता है तो मुझे लगता है कि उसका प्रमोसर वह से अटा दिया जाए उसे चप्रासी बना दिया जाए ठीक है अब होता क्या है कि बिचारे जो पीड़ते हैं वो सिकायत नहीं करते हैं अगर मालीजी उन्होंने सिकायत कर दी तो वो सोचते हैं हम क्यों वही लपड़े में पड़े हैं कि हमारे संपत्ती की जाच हो गई भालतु मुझे कोट कचेरी की चक्कर काटने पड़े आप जो सिकायत करता है उसका नाम पता नंबर पूरा डिटेल हाइट रखे बिल्कुल आप प्राइवेसी रखे बस अधकारियों पर कारवाई करे तो कहीं न कहीं मुझे लगता है कि पारदरस्ता हो सकती है साथियों आप क्या क्या कहना आए आप कमेंट में अवस जो है अपना करें मैं जो है मैं बस इसी लिए मुझे थोड़ा दुप होता है कि आजकल पूरा सिस्टम अगर मालीजी आपको लगता है कि लोग किन से ज़ देश्वत लेते पकड़ा जाए उसे दस साल या आज इवन कारावास की सजा आनी चाहिए और उसकी संपत्ति जब तो होनी चाहिए जब तक इतने सक्त कानून नहीं बनेगे तब तक इस देश की ब्रस्टाचारी जो है वो बिल्कुल रही रुखेगी साथ यो इसी की साथ सा दने बाद आप से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं सेर करें और सोसल मीडिया पर अवस्ट फॉलो करें मुझे ट्विटर है इस्टाग्राम है लिंक वीडियो की डिस्वस में आपको मिल जाएगी दने बाद